Hello viewers, unboxing India में आप सबका स्वागत है और मैं इमरान। आज मेरे पास मुझे डिवाइस है, ये है OnePlus Nord CE3 Lite 5G smartphone. क्या दोस्तों, एक न्यूली लॉन्च प्रोडक्ट है OnePlus की तरफ से OnePlus Nord CE3 Lite 5G smartphone और इसी स्मार्टफोन की मेरे पास है pastel lime colour eight G B one twenty eight G B ROM के साथ में। बॉक्स कुछ इस तरीके से नजर आता है। बॉक्स के पीछे मेंशन किया गया है price nineteen thousand nine hundred ninety nine rupees twenty thousand और डिवाइस में eight G B RAM one twenty eight G B ROM pastel lime colour देख सकते हो। बहुत ही बढ़िया डिवाइस, अमेजिंग फीचर्स के साथ में इस स्मार्टफोन को इंडियन मार्केट में OnePlus की तरफ से Nord C3 Lite 5G smartphone को लॉन्च किया गया है और बॉक्स के ऊपर यहाँ पे देख सकते हो nord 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 लिखा गया है और साथ ही साथ OnePlus का ब्रांडिंग और ब्लैक बॉक्स काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है। चलिए फिलहाल इसी OnePlus Nord CE3 Lite 5G smartphone को सबसे पहले अनबॉक्स कर लेते हैं। और यहाँ पे OnePlus Nord CE3 Lite 5G smartphone unbox हो चुका है और जैसे ही अनबॉक्स करते हो ऊपर कुछ इस तरीके से सेक्शन और इसी सेक्शन के अंदर SIM ejector, documentation, red cable club, कोई काफ़ी सारा स्टिकर, ये सभी यहाँ पे हमें देखने को मिल जाता है OnePlus की तरफ से। और ये स्मार्टफोन पेस्टल लाइम कलर में ग्रीन जैसा लुक से इस स्मार्टफोन की इतना प्यारा डिवाइस ये दिखाऊंगा। बाकी कंटेंट देखा जाए यहाँ पे हमें एक रेड केबल देखने को मिल जाता है, type A to type C cable. ये सभी बॉक्स कंटेंट और ये रहा दोस्तों 80 वाट सुपर वोक चार्जर यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया गया है OnePlus की तरफ से इसी बॉक्स के अंदर। और ये रहा OnePlus Nord CE3 Lite 5G smartphone, देख सकते हो पेस्टल लाइम कलर में कुछ इस तरीके से ग्लोसीनेस डिजाइन के साथ ये स्मार्टफोन है। बहुत ही प्यारा लाजवाब स्मार्टफोन, देखने में काफी अट्रैक्टिव लग रहा है। बैक बॉडी की तरफ देखा जाए इतना प्यारा डिजाइन OnePlus की तरफ से इसी OnePlus Nord CE3 Lite 5G smartphone में दिया गया है। बैक बॉडी में यहाँ पे triple rear camera setup, LED flash और OnePlus का प्यारा सा ब्रांडिंग भी हमें बैक बॉडी की तरफ देखने को मिल रहा है। डिवाइस की जो First Look, first impression है, मुझे तो खास करके काफी अच्छा लगा। आपको कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन पे जरूर बताइए। अगर अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो के लिए एक लाइक जरूर कर दीजिए और हमें बहुत ही जल्द 1 मिलियन सब्सक्राइबर का जो माइलस्टोन है वो कंप्लीट करना है, तो प्लीज नीचे दिए गए व्हाइट बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही Unboxing एंड Review वीडियोस हमेशा आप लोगों के लिए लाता रहूंगा। और इसी OnePlus Nord CE3 Lite 5G smartphone की जो बैक बॉडी है पॉलीकार्बोनेट यानी plastic back body and plastic frame के साथ ये डिवाइस है, ग्लास नहीं है, याद रखिएगा। और इसी स्मार्टफोन की जो वेट है 195 ग्राम इस फोन की वेट है। बैक बॉडी यहाँ पे आप लोगों के साथ शेयर किया है। आप चलिए बाकी फिजिकल ओवरव्यू के देख लेते हैं। यहाँ पे पावर बटन इसके साथ में है, फिंगरप्रिंट स्कैनर, नीचे की तरफ speaker grill, type C port, microphone, 3.5 mm audio jack and device के ऊपर की तरफ नॉइस कैंसिलेशन माइक्रोफोन देखने को मिल जाता है। और डिवाइस के इस तरफ देखा जाए volume up and down button and SIM tray दिया गया है। और डिवाइस जो है काफी लाइट वेट है, 195 ग्राम, 8.3 mm थिकनेस, यानी काफी थिन डिजाइन भी है। और इसी स्मार्टफोन में और एक कलर भी है, पेस्टल लाइम ये जो कलर। इसके अलावा इसी स्मार्टफोन में कॉर्मेटिक ग्रे और एक कलर में ये डिवाइस मार्केट में अवेलेबल है। OnePlus Nord CE3 Lite smartphone में फिलहाल एक ही वेरिएंट है जो आता है eight G B RAM and one twenty eight G B internal storage के साथ में, और आने वाले दिनों में डेफिनेटली इसी स्मार्टफोन के हो सकता है अलग अलग वेरिएंट भी देखने को मिले। और चलिए फिलहाल इसी स्मार्टफोन के बाकी स्पेसिफिकेशंस के ऊपर बात कर लेते हैं। इतना वक्त हमने इसी स्मार्टफोन की डिजाइन के ऊपर बात किया है, इसी स्मार्टफोन की सिर्फ डिजाइन ही अच्छा नहीं है, बाकी यहाँ पे डिस्प्ले भी काफी तगड़ा हमें इस बार OnePlus की तरफ से इसी स्मार्टफोन में दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, I P S L C D के साथ में इसी स्मार्टफोन की डिस्प्ले हमें यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हो पंचोल कैमरा के साथ में एक I P S L C D six point seven two inches का full H D plus screen, thousand eighty into two thousand four hundred का pixels, hundred twenty hertz refresh rate के साथ में इसी स्मार्टफोन की डिस्प्ले है, यानी स्मूथ एक्सपीरियंस इसी स्मार्टफोन के डिस्प्ले में देखने को मिल जाएगा। 391, uh, PPI रखा गया है इसी स्मार्टफोन के डिस्प्ले में एंड फ्रंट में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन। तो डिवाइस की जो यहाँ पे डिस्प्ले एक्सपीरियंस होगा डेफिनेटली काफी अच्छा रहेगा। और यहाँ पे जो डिस्प्ले दिया गया है आईपीएस एलसीडी के साथ में दिया गया है, अगर एमोलेड स्क्रीन होता तो डेफिनेटली मजा ही आ जाता। और कलर वगैरह काफी यहाँ पे खूबसूरत है देखने को मिल रहा है, कलरफुल डिस्प्ले है। इसके अलावा परफॉर्मेंस के ऊपर चलिए बात कर लेते हैं। OnePlus Nord CE3 Lite ये जो स्मार्टफोन है इसमें हमें eight G B RAM plus additional eight G B RAM भी देखने को मिल जाता है, यानी एट प्लस एट रैम दिया गया है, एडिशनल रैम सॉफ्टवेयर बेस है। इसके अलावा one twenty eight G B ROM एक ही variant eight one twenty eight and इसके अलावा डिवाइस में यहाँ पे एंड्रॉइड वर्जन 13 एंड यहाँ पे ऑक्सीजन ओएस से ये डिवाइस चल रहा है 13.1। डिवाइस की जो इंपॉर्टेंट पार्ट है डिवाइस के प्रोसेसर, वो क्वालकॉम की तरफ से प्रोसेसर दिया गया है। क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 एक फाइव जी चिपसेट है, two point two gigahertz clock speed के साथ में ये क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 एक फाइव जी चिपसेट है। ठीक ठाक है प्रोसेसर, अच्छा है, लेकिन ख्याल से प्राइस रेंज के हिसाब से OnePlus के डिवाइस के हिसाब से इससे बेटर प्रोसेसर होना चाहिए था। एड्रीनो 619 जीपीयू दिया गया है और ये जो चिपसेट है ये सेम प्रोसेसर हमें OnePlus Nord CE2 Lite 5G में भी देखने को मिला है और इसी स्मार्टफोन में भी सेम चिपसेट दिया गया है, तो कुछ खास डिफरेंस नहीं किया गया है OnePlus Nord CE2 Lite and C E, C three Lite five G smartphone में। कुछ मेजर यहाँ पे हमें डिफरेंस नहीं है, सिर्फ डिस्प्ले में 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट यहाँ पे फिलहाल अब तक हमें देखने को मिला। और डिवाइस की बैटरी जो दिया गया है वो यहाँ पे हमें दिया गया है फाइव थाउजेंड मिली एम्पियर का बैटरी है, सिक्सटी सेवन वाट फास्टिंग सपोर्ट दिया गया है। ये काफ़ी अच्छी बात है कि सिक्सटी सेवन वाट एंड एट्टी वाट का चार्जर दिया गया है। एंड इसी स्मार्टफोन की अगर हम बात करें कैमरा स्पेसिफिकेशंस के ऊपर, तो डिवाइस के यहाँ पे कैमरा सैंपल देख सकते हो, 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा डिवाइस में दिया गया है एंड डिवाइस में 108 मेगापिक्सल का रियर कैमरा, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस दिया गया है, 2 मेगापिक्सल डेप्थ सेंसर कैमरा, यानी 108 plus two plus two megapixel triple rear camera and 16 megapixel selfie camera, aperture F two point और फोर के साथ में दिया गया है और जो प्राइमरी कैमरा 108 मेगापिक्सल अपर्चर एफ 1.8 के साथ में दिया गया है। वीडियोग्राफी के ऊपर बात करूँ ten eighty P thirty F P S पे इसी स्मार्टफोन की रियर एंड सेल्फी कैमरा के साथ वीडियो शूट कर पाओगे। और चलिए दोस्तों फिलहाल बात कर लेते हैं इसी OnePlus Nord CE3 Lite smartphone की फिंगरप्रिंट स्कैनर के ऊपर। जो फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, पावर बटन के साथ में दिया गया है और बढ़िया तरीके से डिवाइस को अनलॉक करता है। इसके अलावा फेस अनलॉक से भी इस स्मार्टफोन को आप अनलॉक कर पाओगे, सभी ऑप्शन अवेलेबल है। तो जो भी स्पेसिफिकेशंस यहाँ पे हमने देखा है डेफिनेटली काफी बढ़िया दिया गया है। और चलिए फिलहाल प्राइस रेंज के हिसाब से इस स्मार्टफोन के review करते हैं कि प्राइस क्या है और प्राइस रेंज के हिसाब से क्या आपको ये स्मार्टफोन लेना चाहिए या क्या कुछ कमियां हैं, इन सभी चीजों के बारे में फिलहाल बात कर लेते हैं। ये जो OnePlus Nord CE3 Lite 5G smartphone है, इसी स्मार्टफोन में एक ही वेरिएंट फिलहाल है जो आता है eight G B RAM one twenty eight G B ROM के साथ में, जिसका प्राइस इंडियन मार्केट में है nineteen thousand nine hundred and eighty nine rupees, यानी ऑलमोस्ट ट्वेंटी थाउजेंड का ये स्मार्टफोन है। तो ट्वेंटी थाउजेंड के डिवाइस के हिसाब से देखा जाए तो कहीं ना कहीं डिवाइस के डिस्प्ले काफी अच्छा दिया गया है, हंड्रेड ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में, पंच होल कैमरे के साथ में six point seven two inches का हमें यहाँ पे फुल एच डी प्लस स्क्रीन मिल रहा है। और डिवाइस में जो चिपसेट दिया गया है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695, मुझे खास करके अच्छा नहीं लगा क्योंकि क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 चिपसेट जो है वो अच्छा है, 5G चिपसेट है, लेकिन प्राइस रेंज के हिसाब से मुझे OnePlus के डिवाइस के हिसाब से थोड़ा कमी डेफिनेटली लगा। और सेम चिपसेट हमें OnePlus Nord CE2 Lite 5G जो पहले मार्केट में था, सेम उसी स्मार्टफोन की चिपसेट इसी स्मार्टफोन में भी दिया गया है, तो कहा कुछ खास डिफरेंस नहीं है अपग्रेड करने का। एंड इसी स्मार्टफोन में जो यहाँ पे हमें रैम दिया गया है एट जी बी रैम है, one twenty eight G B ROM, तो प्राइस रेंज के हिसाब से सही है, अच्छा लगा। एंड डिवाइस में कैमरा में काफ़ी कुछ इंप्रूवमेंट किया गया है, हंड्रेड एट मेगा पिक्सल का रियर कैमरा दिया गया है एंड सिक्सटीन मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा। बैटरी भी काफ़ी मस्त है, five thousand milli ampere battery, साथ में यहाँ पे sixty seven watt fast support भी दिया गया है। तो प्राइस रेंज के हिसाब से डेफिनेटली अच्छा खासा डिवाइस है और मुझे तो खास करके अच्छा ही लगा। और आपको कैसा लगा ये OnePlus Nord CE3 Lite 5G smartphone, नीचे कमेंट सेक्शन पे जरूर बताइए। अगर अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो के लिए एक लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, नीचे दिए गए व्हाइट बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही guys, bye bye, take care and जय हिंद।